नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 01 अप्रैल 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर। वार के स्वामी चंद्रदेव को नमस्कार कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांग की। आज सोमवार, चैत्र मास और कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि प्रातःकाल छह बजकर के चार मिनट तक है और इसके पश्चात द्वादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। आज धनिष्ठा नक्षत्र है, साध्य योग है एवं बालवकरण है। चंद्रमा आज मकर राशि में प्रातःकाल आठ बजकर के बाईस मिनट तक हैं और इसके पश्चात कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। अभिजित मुहूर्त जो हरि को अति प्रिय है, तो धनिष्ठा नक्षत्र, साध्य योग, अभिजित मुहूर्त ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से बारह बजकर के सत्ताईस मिनट तक, और इस समय को एक बार फिर से नोट कर लीजिए, ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से बारह बजकर के सत्ताईस मिनट तक, क्योंकि आज का दिव्य महाप्रयोग इसी काल में करना है, क्योंकि धनिष्ठा धन प्रदायक नक्षत्र और साथ ही साथ आज ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से जब अभिजित मुहूर्त प्रारंभ होगा, अभिजित मुहूर्त जो हरि को अति प्रिय है, इस समय में, इस काल में ही आज आपका दिव्य प्रयोग होने वाला है। राहु काल का समय आज साढ़े सात बजे से प्रातःकाल आठ बजकर के, अ, नौ बजे तक रहने वाला है। इस काल में कोई भी शुभ कार्य नहीं करना चाहिए। अब बात करते हैं ग्रह स्थितियों की, तो मंगल वृषभ राशि में यथावत संचरण कर रहे हैं और राहु का संचरण मिथुन राशि में जारी है। केतु, शनि और गुरु ये धनु राशि में संचरण कर रहे हैं। चंद्रमा मकर राशि में आठ बजकर के बाईस मिनट तक हैं। इसके बाद ये कुंभ राशि में चले जाएंगे और लगभग अपना प्रभाव कुंभ राशि का ही प्रदान कर रहे हैं। वहीं बुध शुक्र अभी कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं और चंद्रमा भी अब साथ हो जाएंगे। सूर्य यथावत मीन राशि में संचरण कर रहे हैं। यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर मैंने आज आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो इस कार्यक्रम को पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपकी चंद्र राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी राशि है और उसी के आधार पर आप इस राशिफल को देखिए। जिनको अपनी जन्म राशि पता नहीं है, चंद्र रा-, जन्म राशि के बारे में वो नहीं जानते, वो अपने नाम राशि से, यानी जो उनका नाम हो उसके आधार पर, जिनको नहीं पता है, जिनको पता है वो सिर्फ अपनी चंद्र राशि से ही इस राशिफल को देखें, लेकिन जिनके पास व्यवस्था है वो नहीं जानते अपनी चंद्र राशि को, वो अपनी नाम राशि के हिसाब से देखें। आज का दिव्य महाप्रयोग, प्रायः व्यापारियों को की यह शिकायत होती है कि मेरे जो आसपास के लोग हैं उनका व्यापार बहुत अच्छा चल रहा है, धनागमन उनके यहां बहुत अच्छा हो रहा है, मेरे यहां उस तरह का धनागमन नहीं हो रहा है, मेरा मेरा व्यापार उस तरह से श्रेष्ठ रूप से नहीं चल पा रहा है। तो तैयार हो जाइए आज के दिव्य महाप्रयोग के लिए। नारियल, जटा वाला नारियल हर जगह उपलब्ध होता है। नारियल में भी दो प्रकार के नारियल होते हैं, एक छोटा वाला नारियल होता है। असल में इस प्रयोग के लिए उसी छोटे वाले नारियल की आवश्यकता है। अगर आपको मिल जाए अति श्रेष्ठ, न मिले आप बड़ा वाला लेकिन जटा वाला नारियल आपको चाहिए ले आइए और आधा मीटर लाल कपड़ा ले लीजिए। नारियल को गंगा जल से अथवा शुद्ध जल से धो दीजिए। धोने के बाद नारियल का को भगवान मान करके, लक्ष्मी मान करके विधिवत जो भी आपके पास पूजा का सखी सामग्री है, वैसे नियम तो ये कहता है कि बस अभिमंत्रित करके रख दिया जाए, लेकिन मैं कहता हूं कि जब भगवान माना तो उसका पूजन भी कर दो। तो थोड़ा सा उस पर रोली अक्षत चढ़ा दीजिए और नारियल को लाल कपड़े में बांध दीजिए, वेष्टित कर दीजिए, बांध दीजिए। इसके बाद बाएं हाथ पर रख करके दाहिने हाथ से ढकिए और श्रीम, इस शब्द को याद कर लीजिए, श्रीम ये बीज मंत्र है, इसी मंत्र से 108 बार उस नारियल को अभिमंत्रित कर दीजिए। और छोटा वाला होगा तो ज्यादा बढ़िया है। उसी अभिमंत्रित नारियल को नियमतः अपने गले में जहां पैसा आप रखते हैं वहां आप रखिए, या कोई और स्थान जहां पर रखना आपको सरल लगता है, सहयोगी। नियम कहता है जहां पैसा आप रखते हो वहीं रखिए। सीधी सी बात है, पैसा आएगा कैसे? जब ग्राहक आएंगे तो ग्राहक आने लगेंगे, व्यापार बढ़ने लगेगा और पैसे में भी वृद्धि होगी। यह प्रयोग केवल पैसे को बढ़ाता नहीं, वरन पैसे को स्थिर भी कर देता है। तो आज ही करना है यह प्रयोग सोमवार के दिन, और याद रखिएगा करना है ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से बारह बजकर के सत्ताईस मिनट, यानी अभिजित मुहूर्त काल में ही आपको इस प्रयोग को कर देना है, दीर्घ काल तक लाभ पाने हेतु। बात करते हैं राशियों की। सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। चंद्रमा अभी आपकी राशि से कर्म स्थान में संचरण कर रहे हैं और लाभ की तरफ जा रहे हैं। सीधी सी बात है, दिन आपके लिए बढ़िया होने वाला है। पैसा किसी के पास फंसा हुआ है और वसूली करना चाहते हैं तो चंद्रमा प्रारंभिक दौर में ही कुंभ राशि में जा रहे हैं, पूर्णतः बलवान होंगे। वसूली करने के दृष्टिकोण से पुनः वसूली करना, और वसूली करना कैसे होता है? जाना, दबाव डालना, जबरदस्ती करना। वसूली करने के दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया दिन बनने जा रहा है आज का। कार्यस्थल पर आज आपके लिए सब कुछ आसान रहने वाला है। किसी भी परिस्थिति से आज बड़ी ही आसानी से आप निपट लेंगे। हर क्षेत्र में आपको आज सफलता मिलने वाली है। व्यापारी वर्ग के लिए भी दिन आज का बहुत अच्छा देने वाला है, विशेष रूप से लाभ देने वाला है। और व्यापारी वर्ग के लिए ही कहूंगा कि अगर कहीं पैसा फंसा हुआ है तो वसूली करने के लिए आज का दिन बहुत श्रेष्ठ है। आर्थिक अच्छा, आज का दिन श्रेष्ठ क्यों है? क्योंकि आज सोमवार का दिन है, धनिष्ठा नक्षत्र, वहां जाएंगे तो गर्मा गर्मी नहीं होगी, प्रेम से ही बात करके आप पैसे ले लेंगे, क्योंकि चंद्रमा शीतलवार है। तो आज जाइए, प्रेम से ही बात करके आप सामने वाले को यह आभास भी ना हो कि आप जबरदस्ती पैसा लेने आए हैं, लड़ने आए हैं। प्रेम से ही उसको लगेगा और वो पैसे भी दे देगा। आर्थिक स्थिति आज आपकी मजबूत होने वाली है, इससे आपका मनोबल बढ़ेगा। आज आपको किसी भी अजनबी और अनजान व्यक्ति पर विश्वास करके कोई काम नहीं करना चाहिए। विशेष रूप से संपत्ति की खरीद इत्यादि को लेकर के किसी और व्यक्ति पर आपको भरोसा नहीं करना चाहिए। इस मामले में जितनी हो सके अधिक जांच पड़ताल कर सकते हो कर लीजिएगा। आज आपके मन में भावनाएं बहुत ज्यादा आती रहेंगी, नेगेटिव भावनाएं भी आएंगी, पॉजिटिव भी भावनाएं आएंगी, लगातार आएंगी, लेकिन घबराइए मत, मन को स्थिर चित्त करके और तब कदम आगे बढ़ाइए, हर काम श्रेष्ठ और सुखद हो जाएगा। प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत बढ़िया रहने वाला है। आज आप किसी को प्रपोज करना चाहते हैं तो जरूर दोपहर के बाद करिए, लाभ मिलेगा। पार्टनर के साथ समय बहुत अच्छा बीतेगा, दाम्पत्य जीवन भी सुखद होने वाला है। बस दाम्पत्य जीवन के बीच में किसी और को मत लाइएगा, इसी से खराबी होगी। अगर नहीं लाया तो दाम्पत्य जीवन बहुत सुखद। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लें, सब कुछ बहुत बढ़िया रहने वाला है। मन आज आपका थोड़ा आलस्य में जरूर रहेगा, लेकिन मेहनत करिए, रिजल्ट मिलने वाला है। मानसिक तनाव थोड़ा जरूर हो सकता है और व्यस्तता और भागम भाग के चलते या तो आज आपकी दिनचर्या बिगड़ जाएगी। दिनचर्या में बदलाव और बिगड़ने के कारण ही भूख से संबंधित परेशानी हो सकेगी। हो सकता है भूख न लगने की परेशानी हो। गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ करिएगा, फायदा मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए नौ रहने वाला है और लकी कलर है लाल। इस कलर को धारण करके जहां भी जाना हो जाइए, फायदा मिलेगा। बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो अभी तक चंद्रमा की जो स्थिति आपके लिए बन रही है वो भाग्यस्थ थी, अब कर्मस्थ होने जा रहे हैं। तो भाग्यस्थ थे तब तक भी अच्छा, कर्मस्थ हो जाएंगे वो भी आपके लिए अच्छा ही रहने वाला है। मानसिक ऊर्जा जबरदस्त, पैसा इत्यादि से संबंधित, करियर से संबंधित क्षेत्र से खुशखबरी मिलना आपके लिए आज दिखाई पड़ रहा है। कार्यस्थल पर आज आपके सहयोगियों का, आपके उच्चाधिकारियों का आज आपको सपोर्ट भी मिलेगा। कहते हैं वाणी से मोरल सपोर्ट भी आज आपको बहुत प्राप्त होगा। व्यापारी वर्ग के लिए भी दिन अच्छा है। बस कोई भी निर्णय लीजिएगा सोच समझ करके लीजिएगा। कल के जैसा दिन नहीं है कि जो मन में आए कर लीजिए, सोच समझ करके निर्णय लीजिए, बढ़िया रहेगा। आज आपको बेवजह किसी प्रतिद्वंदिता में, प्रतिस्पर्धा में नहीं पड़ना चाहिए। ये सब के लिए, विद्यार्थी वर्ग के लिए, कार्यक्षेत्र में आप नौकरी पेशा है उनके लिए और व्यापारी वर्ग के लिए, तीनों के लिए मैं कह रहा हूं। कोई बड़ा निवेश करना चाहते हैं तो अपने किसी करीबी से, पिता के सलाह से, भाई के सलाह से, दोस्त की सलाह से आप निवेश करिए, उसका लाभ आपको मिलेगा। बल्कि अच्छा तो यह होगा थोड़ा थोड़ा निवेश करिए, एक साथ बड़ा निवेश आज आपके लिए ठीक नहीं है। आज राज की बात जो मन में रहे किसी से शेयर मत करिएगा। प्रेम संबंधों की अगर बात कर लें, थोड़ी अनबन की स्थिति दिखाई पड़ रही है। आज आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा, वाणी से संबंधित परेशानी न हो इस बात का आपको ख्याल रखना होगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए देखा जाए, परिणाम के अनु-, अ, मेहनत के अनुसार परिणाम मिलते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। जितना मेहनत करेंगे उतना रिजल्ट आपको मिल जाएगा। सेहत की बात कर लेते हैं, भोजन में जरा सावधानी रखिए, मसालेदार भोजन इत्यादि से बचिए। वैसे भी अब गर्मी का दिन आ गया है तो जितना सादा और सात्विक भोजन लेंगे वही अच्छा होगा। आज आपको रात्रि सूक्त का पाठ करना चाहिए। लकी अंक 8 है आपके लिए और लकी कलर है हल्का पीला, लाइट पीला। बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो आज आपकी राशि से चंद्रमा अष्टम स्थान में है, लेकिन अभी तक आठ बजकर के बाईस मिनट तक, इसके बाद ये चंद्रमा भाग्य भाव में चले जाएंगे। आपके लिए भाग्य भावस्थ चंद्रमा का होना अपने आप में बहुत बढ़िया है। हर प्रयास आपका अब सफल होने जा रहा है। कार्यस्थल पर उच्चाधिकारी आज आपकी क्षमता से प्रभावित रहेंगे, आपके कामों की तारीफ होगी, पद मान सम्मान में वृद्धि होगी। नौकरी में पदोन्नति या ट्रांसफर के लिए प्रयास कर रहे हैं, इसमें आपको सफलता मिल जाएगी। कहीं इंटरव्यू इत्यादि देने जा रहे हैं, उसमें भी आज आपको सफलता मिल जाएगी। नौकरी के लिए प्रयास करने वाले लोगों के लिए ऑफर भी आज मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। कार्यक्षेत्र और व्यवसाय में कोई बड़े परिवर्तन की संभावना आज बन रही है। आज आपको कोई भी कार्य करें, या तो अपने जीवन साथी, माता-पिता की सलाह लेकर के ही करना चाहिए। इनकी सलाह से काम करेंगे, लाभ मिलेगा। अगर आप शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो अब मार्केट की स्थितियों को देखते हुए ग्रह स्थिति जो कह रही है, प्रातःकाल 9 बजे से लेकर के नौ बजकर के दस मिनट से लेकर के और ये समय जो आपका चलेगा दस बजकर के तीन मिनट तक, इसी दौरान कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो करिए। थोड़े समय से के इन्वेस्टमेंट से भी आपको लाभ मिल जाएगा। प्रेम संबंधों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। हो सकता है पार्टनर पर खर्च आज आपका हो, लेकिन कोई दिक्कत नहीं। दाम्पत्य जीवन सुखद दिखाई पड़ रहा है। दाम्पत्य जीवन में भी कहीं कोई परेशानी नहीं। विद्यार्थी वर्ग के लिए देखा जाए दिन सफलता देने वाला है। पिछले दिनों जो मन आपका पढ़ाई में थोड़ा कम लगा, उसकी भरपाई अब होगी। सेहत की बात कर लें, रक्त विकार से संबंधित परेशानी आपको हो सकती है, सावधान रहना चाहिए। आज आपको पंचाक्षर मंत्र ओम नमः शिवाय का जप करना चाहिए। लकी अंक आज आपके लिए 1 है, लकी कलर है काला रंग। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो चंद्रमा अब तक सप्तमस्थ थे, अब अष्टमस्थ होने जा रहे हैं। सावधान आपको हो जाना चाहिए। अब तक तो ठीक था, लेकिन अब मन को सकारात्मक रख करके ही हर कार्य करेंगे, कोई भी काम करेंगे तो सफलता मिल पाएगी। परिस्थितियां आपके पक्ष में होंगी, अन्यथा दिक्कत होने वाली है। कार्यस्थल पर आज आप विवाद के शिकार हो सकते हैं, राजनीति के शिकार हो सकते हैं, सावधान रहना है। हालांकि एक बात आपके पक्ष में है, आज कोई नया ऑफर भी आपको मिल सकता है जो आपके लिए फायदेमंद है। वैसे तो प्रथम दृष्टया वो ऑफर जोखिम भरा लगेगा, आपके मन में बहुत संशय उत्पन्न हो जाएगा कि ये ऑफर स्वीकार करूं या नहीं, लेकिन सलाह देता हूं ऑफर को स्वीकार करिएगा, क्योंकि आने वाले दिनों में उसमें सफलता मिलने जा रही है। व्यापारी वर्ग के लिए दिन आज मिला जुला रहने वाला है। कोई भी जोखिम भरा निवेश आज आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए, नुकसान हो जाएगा। किसी करीबी मित्र से, मित्र के सहयोग से, पार्टनर के सहयोग से, रिश्तेदार के सहयोग से आज आपको कुछ धन लाभ होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आज आपको व्यर्थ के खर्च से बचना चाहिए, दिखावे से बचना चाहिए। आज बहुत ज्यादा दिखावा मत करिए, ये आपको नुकसान हो जाए कर देगा, नजर लग जाएगी, इससे बचिए। प्रेम संबंधों के लिए देखा जाए दिन बढ़िया है। किसी को प्रपोजल भेजना चाहते हैं, प्रपोज करना चाहते हैं, करिए, सकारात्मक परिणाम मिल जाएगा। विद्यार्थी वर्ग को मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी। आज आपका मन पढ़ाई में थोड़ा कम लगेगा, लेकिन फिर भी समय देना होगा पढ़ाई पर, यही आपके लिए अच्छा होगा। कोई पुराना रोग जिससे आप परेशान थे उससे अब मुक्ति मिलने जा रही है। वही बात अगर कर लें तो बाकी स्वास्थ्य में कोई परेशानी नहीं। महामृत्युंजय मंत्र का जप करिएगा ग्यारह बार, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। लकी अंक आज आपके लिए दो है और लकी कलर है ब्राउन। बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो आपके लिए भी दिन बढ़िया होने जा रहा है। चंद्रमा अभी तक आपकी राशि से षष्ठस्थ आठ बजकर के बाईस मिनट तक षष्ठम में संचरण कर रहे थे, अब चले जाएंगे आपके लिए सप्तम में, बढ़िया हो जाएगा आपके लिए। सप्तमस्थ होना चंद्रमा का आपके लिए बहुत बढ़िया है। आज आपका लिया हुआ प्रत्येक फैसला आपके लिए फायदेमंद होगा। भविष्य के लिए कोई बड़ी योजना, नई योजना और महत्वपूर्ण योजना बनाने के लिए, कोई बड़ा कदम उठाने के लिए बहुत बढ़िया है दिन। सौभाग्यशाली है आज के लिए आपका दिन। ऑफिस में आपके विचारों को आज के आपके जो ऊपर के लोग हैं, बॉस इत्यादि हैं, बड़ी गंभीरता से लेंगे। आज कोई भी ऐसा काम आप कर सकते हैं जिससे आगे चल करके आपको बड़ा लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। व्यवसाय को बढ़ाने के लिए अगर कोई निर्णय लेना चाहते हैं, आज से बढ़िया दिन आपको प्राप्त नहीं होगा। आज का दिन आपके लिए मैं बार बार कहूंगा बहुत बढ़िया बनने जा रहा है, क्योंकि चंद्रमा अगली राशि में जब प्रवेश कर रहे हैं तो पूर्ण बलाबल के साथ प्रवेश करेंगे, तो उसका तुरंत ही लाभ आपको मिल जाएगा। आर्थिक स्थिति मजबूत होती हुई दिखाई पड़ रही है। आज आपको कहीं भी किसी भी स्थान पर बेवजह किसी और की बात किसी और से नहीं, जिसको कहते हैं चुगलखोरी करना, यह मत करिएगा, ये आपके लिए ठीक नहीं है। आज का दिन बहुत बढ़िया है, सो पूरा का पूरा ध्यान अपने आप को बढ़ाने में लगाइए। प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत अच्छा है और हो सके तो पार्टनर के साथ समय थोड़ा सा मिले तो थोड़ा समय बिताइए, हो सके तो घूमने जाइए। दाम्पत्य जीवन सुखद, दाम्पत्य जीवन में भी कहीं कोई परेशानी नहीं। हाँ, जीवन साथी की सेहत में थोड़ी सी नरमी, यानी सेहत को लेकर के थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही है। छात्रों को देखा जाए सफलता दिलाने वाला दिन है, हालांकि मन में कई तरह की भावनाएं होंगी, आलस्य थोड़ा आज आपको रहेगा, लेकिन फिर भी मेहनत करिए, रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। सेहत की बात कर लेते हैं, सेहत में कहीं कोई परेशानी नहीं, मानसिक तनाव थोड़ा अवश्य होगा, लेकिन उससे भी मुक्ति मिल जाएगी दोपहर तक, तो आपको कोई परेशानी नहीं।
आज आपको कुछ दान करना चाहिए, कुछ पैसे दान कर दीजिए किसी गरीब को, जरूरतमंद को, नहीं तो किसी बच्चे को भी दे दीजिए कुछ पैसा दान, लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए तीन रहने वाला है और लकी कलर है आज आपका सफेद। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो चंद्रमा अब तक पंचमस्थ थे, अब षष्ठस्थ होने जा रहे हैं। धैर्य, संघर्ष जीवन काल में बहुत जरूरी है। धैर्य होना चाहिए, संघर्ष होना चाहिए और चाहत होनी चाहिए, ये बहुत जरूरी है। यही आपको सफलता दिलाएगी। पूर्व से चला रहा कोई विवाद है उसमें मुक्ति मिल जाएगी, उसमें हल कोई ना कोई नजर आ जाएगा। सफलता पाने का, सफल होने का अवसर आपको मिलने जा रहा है। कार्यस्थल पर आज आपको विवाद से बचना है, वाणी पर अपने संयम रखना है। हालांकि किसी भी प्रकार के विवाद में हो सकता है आप लड़ करके जीत जाएं, सामने वाले को अपनी बुद्धिमत्ता से दबा दें, लेकिन ये उचित नहीं है। हो सकता है ये रिश्ता, उसके साथ रिश्ता आपका खराब पड़ जा, हो जाएगा, इससे आपको बचना है। समझदारी से काम लीजिए, हर परिस्थिति, हर स्थिति आपके पक्ष में हो जाएगी। व्यापारी वर्ग के लिए दिन बहुत बढ़िया है, लेकिन सोच समझ करके निर्णय लेना होगा, अन्यथा नुकसान होगा। आज आपको किसी से भी बहस नहीं करना चाहिए। पत्नी और बच्चों के साथ समय बिताइए, इससे आपका मन शांत होगा। प्रेमी से उपहार मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, बल्कि मैं कहूंगा कि जीवन साथी को कुछ उपहार दीजिए। बाहर का कोई तनाव, कोई दबाव सब शांत हो जाएगा जब घर में जाएंगे और जीवन साथी के साथ शांति से दो मिनट बीतेगा आपका, सब बढ़िया हो जाएगा। विद्यार्थी वर्ग के लिए देखा जाए कोई अच्छी खबर मिल सकती है। हालांकि आज आपका दिन पढ़ाई में बहुत ज्यादा नहीं लगेगा, इधर उधर भटकने में ही आज आप अपना दिन बर्बाद करेंगे। सेहत की बात कर लेते हैं तो आज दिन भर दौड़ धूप थोड़ा ज्यादा रहेगी, इसके चलते थकान भी ज्यादा होगा। एक काम करिए, मंदिर में कुछ दान करिए, चाहे वो घी हो जाए, चंदन हो जाए, अगरबत्ती हो जाए, कुछ भी दान करिए जाकर के। लकी अंक आज आपके लिए तीन रहने वाला है और लकी कलर है पीला। बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है देखा जाए तो आज आपकी राशि से चंद्रमा पंचमस्थ होने जा रहे हैं। बहुत बढ़िया। अभी तक चतुर्थस्थ थे, चतुर्थस्थ चंद्रमा थोड़ा कलह भी करा देते हैं, लेकिन अब बहुत बढ़िया व्यस्त रहने वाले हैं। इसी व्यस्तता से आज आपको लाभ मिलेगा। नई योजनाएं बनाएंगे, ये योजना आपके लिए फलीभूत होने वाली है। कार्यस्थल पर भी आज आपका दिन बहुत बढ़िया है और साथ के जो लोग हैं, सहयोगी जो लोग हैं, वो आज आपसे मदद भी लेंगे। आपका सम्मान भी बढ़ने वाला है। अधिकारियों की नजर में भी आज आपका सम्मान बढ़ता हुआ दिखाई पड़ रहा है। व्यापारी वर्ग के लिए दिन बहुत बढ़िया है, फायदा होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आज व्यापार में विशेष लाभ की स्थिति बन रही है। नया निवेश आपके लिए फायदा देने वाला रहेगा। वहीं अगर आप शेयर मार्केट में काम करते हैं, बहुत बढ़िया है दिन, लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है, बढ़िया लाभ मिलेगा। एक बात आपको और बता दूं, जो लोग लाइजनिंग का काम, दलाली का काम करते हैं, उनके लिए भी बहुत बढ़िया दिन है। कोई बड़ी डील होती हुई दिखाई पड़ रही है। आज भावनाओं में बह करके कोई फैसला फैसला मत करिएगा, सब कुछ अच्छा रहने वाला है। प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत अच्छा है। नए तरीके से शुरुआत करने के लिए दिन बहुत अच्छा है। किसी उन लोगों का जिनके प्रेम संबंधों में मतभेद या मनमुटाव चल रहा है, उसमें सुधार लाने का आज का दिन है। प्रयास करिए, सुधार हो जाएगा। किसी से प्रेम का इजहार करना चाहते हैं, आज का दिन। दाम्पत्य जीवन वैसे है तो सुखद, लेकिन कुछ मतभेद भी है और इस मतभेद के पीछे शक होगा, जरा सा इसको संभालिए। प्रेम संबंधों की बात हो गई, अब बात कर लेते हैं विद्यार्थी वर्ग की। विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन थोड़ा मेहनत भरा होगा, कोशिश करेंगे तो सफलता मिलेगी, तो कोशिश थोड़ा ज्यादा करना होगा। नींद की कमी और थकान महसूस होगा, ब्लड प्रेशर के मरीज हैं, आज आपको सावधान रहना चाहिए, परेशानी होगी। द्वादशाक्षर मंत्र का आज आपको जप करना चाहिए, इससे लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए तीन रहने वाला है और लकी कलर है पीला। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से चंद्रमा अभी तक पराक्रमस्थ थे, अब चले जाएंगे सुख भाव में, तो दिन बढ़िया है। पराक्रम के दृष्टिकोण से भी बहुत बढ़िया था, सुख में भी जाएंगे तो बहुत बढ़िया है। बस घर में कोई तनाव ना हो, कलह ना हो, सब तरफ से अच्छा हो जाएगा। सबको लेकर के चलिए, अपनों का प्यार मिलने वाला है। आत्मविश्वास से आज आप भरे रहेंगे, परिवारीजनों का साथ मिलेगा, भाग्य का साथ मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। कार्य क्षेत्र में आज सहयोग, अधिकारियों का सहयोग मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है, परंतु शेयर मार्केट में अगर आप आज निवेश करते हैं, निवेश करने वाले हैं और निवेश करते हैं तो आज आपको जरा धैर्य रखना चाहिए, क्योंकि शेयर मार्केट में निवेश में थोड़ी परेशानी होती हुई दिखाई पड़ रही है। बिना सोचे समझे कोई भी निवेश आपको नुकसान में डाल देगा। सेहत की बात कर लेते हैं। आज आपकी सेहत में कोई परेशानी नहीं, लेकिन माता पिता की सेहत में परेशानी हो सकती है, परिवार के किसी सदस्य की सेहत में आज परेशानी हो सकती है, सावधान रहना है। प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत बढ़िया है, पार्टनर के साथ दिन बहुत अच्छा बीतेगा, पुरानी यादें ताजा होंगी। कोई पुराना दोस्त या पुराने प्रेमी भी आज आपको मिल सकते हैं, दिखाई पड़ सकते हैं, जिससे पुरानी यादें ताजा हो जाएंगी। दाम्पत्य जीवन सुखद, इसमें कहीं कोई परेशानी नहीं। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लें तो अगर कोई परीक्षा का फॉर्म भरना चाहते हैं तो भरिए, दिन आज आपके लिए बहुत बढ़िया है। कहीं इंटरव्यू देने जाना जाने वाले हैं, आज का दिन आपके लिए बहुत बढ़िया है। स्वास्थ्य अच्छा रहने वाला है, पुराना कोई रोग है वो समाप्त हो जाएगा। आज मंदिर में आपको जाकर के कपूर दान करना चाहिए। लकी अंक आज आपके लिए चार है और लकी कलर है सफेद। बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लिए देखा जाए तो चंद्रमा अभी तक धन भाव में संचरण कर रहे थे, अब पराक्रम में चले जाएंगे। आपके लिए बहुत बढ़िया। आत्मविश्वास तो आपके अंदर है ही, कुछ बड़ा कर गुजरने का की चाहत भी है और उसे आज आप पूरा कर लेंगे। छोटे भाइयों का सहयोग प्राप्त होगा या छोटे भाई की तरफ से कोई खुशखबरी मिल जाए। नौकरी में प्रमोशन के लिए प्रयासरत थे या चाहत कई दिनों से थी, वो पूरा होने जा रही है। कोई ऐसी सूचना आपको मिलने जा रही है। धन लाभ की, की स्थिति बन रही है, भाग्य का लाभ मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। आज किसी अपने से आपको कोई ऐसा उपहार मिलेगा जिसे पाकर के आप बड़ा खुश हो जाएंगे। आज दिन बहुत बढ़िया है आपका, विशेष रूप से व्यापारी वर्ग की बात करें बहुत बढ़िया है। धन प्राप्ति होने वाला है। लेन देन का जो मामला है, कोई भी मामला, उसे आप प्रयास ये करिएगा कि दोपहर के बाद निपटाइए, यानी कि लगभग साढ़े ग्यारह के बाद उसे आप निपटाइएगा, इसके पहले नहीं। वहीं अगर देखा जाए तो आज आपको ओवर कॉन्फिडेंस में नहीं आना चाहिए। आत्मविश्वास ठीक है, लेकिन अति आत्मविश्वास कभी ठीक नहीं होता, इससे नुकसान हो जाता है, क्योंकि जब अति आत्मविश्वास में आप होते हैं तो सामने वाले को नीचा दिखाने लगते हैं और ये आपको नुकसान पहुंचा देगा, क्योंकि कई बार आपका ईगो, अहंकार, घमंड नुकसान पहुंचा देता है। प्रेम संबंधों के लिए देखा जाए तो आज का दिन सफलता प्रदायक है। जीवन साथी की तरक्की से आज आपका मन प्रसन्न रहने वाला है।
हालांकि आपके ऊपर आज थोड़ा मानसिक दबाव रहेगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, जब जीवन साथी या प्रेमी से बातचीत होगी सब कुछ ठीक हो जाएगा आपके लिए। विद्यार्थी वर्ग की बात करें तो प्रसन्नता भरा दिन रहने वाला है आज आपका। ग्रोथ जबरदस्त है, पेट से संबंधित परेशानी दिखाई पड़ रही है, सो भोजन में सावधानी बरतिएगा। सफेद पुष्प आज जाकर के भगवान शिव को अर्पित करिए। शिव जी का दिन है, जल भी चढ़ाइएगा और पुष्प भी चढ़ा दीजिएगा, लाभ मिलेगा। लकी अंक आज आपके लिए दो रहने वाला है और लकी कलर है सफेद। बात मकर राशि के कर, मकर राशि की करते हैं। चंद्रमा अभी आपकी राशि पर हैं, आठ बजकर के बाईस मिनट पर आपकी राशि से धन भाव में चले जाएंगे तो धन लाभ कराने वाले होंगे। पिछले दिनों भी आपके लिए ठीक थे, हालांकि थोड़ा आलस्य दे रहे थे, लेकिन अब धन लाभ कराएंगे। पारिवारिक जनों से संबंध जोड़ेंगे, दोस्तों और परिजनों का सहयोग और साथ आपको मिलने लगेगा। कार्यस्थल पर आज आपकी व्यस्तता थोड़ी ज्यादा रहने वाली है, नई चुनौतियों का आज आपको सामना करना पड़ेगा, परंतु हर परिस्थिति से आज आप निपटने में सक्षम हैं। व्यापारी वर्ग के लिए दिन बहुत अच्छा है। अचानक से नई उछाल आज आपको मिल जाएगी, व्यापार में नया रास्ता आपको मिल जाएगा, जिसके चलते धनागमन, अब बड़ा धनागमन आज आप करने वाले हैं। आज प्रयास करिए किसी का अपमान मत करिए, अपमान करना आपके लिए आज कतई अच्छा नहीं है। प्रेम संबंधों के लिए देखा जाए दिन बहुत बढ़िया है, संबंध मधुर रहते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। वहीं अगर आप दाम्पत्य जीवन की बात कर लें तो दाम्पत्य जीवन में भी है तो सब कुछ ठीक, लेकिन रिश्तेदारों के कारण या कुटुंबी जनों के कारण आप दोनों के बीच मतभेद होगा, लेकिन उसे संभालने का प्रयत्न करिए, संभल जाएगा। विद्यार्थी वर्ग की बात कर लें, दिन बहुत अच्छा रहने वाला है। अलग अलग क्षेत्र के विद्यार्थियों के लिए भी आज बहुत बढ़िया दिन बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। गले में दर्द की शिकायत हो सकती है, मौसमी बीमारी भी आज आपको परेशान कर सकती है, आज आपको सावधान रहना चाहिए। घी का दिया जाकर के दुर्गा जी के मंदिर में जलाइए, लाभ मिलेगा। लकी कलर आज आपके लिए हल्का हरा, लाइट ग्रीन, और लकी अंक आज आपके लिए छह रहने वाला है। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो कहना ही नहीं, पिछले दिनों की परेशानी से अब आप मुक्ति पाने जा रहे हैं। चंद्रमा आपकी राशि पर आठ बजकर के बाईस मिनट पर होंगे, तुरंत ही आते अच्छा प्रभाव वो देना प्रारंभ कर देते हैं। कोई अच्छी खबर आज आपको मिल जाएगी। आपके सोचे हुए काम आज पूरे होने जा रहे हैं। नौकरी के लिए प्रयासरत थे, सफलता मिल जाएगी। कहीं इंटरव्यू देने जा रहे हैं, अगर वो इंटरव्यू दस बजे के बाद है, लगभग दस बजे के बाद ही होता है, सफलता मिलने जा रही है। कार्यक्षेत्र में वृद्धि के योग बन रहे हैं। व्यापारी वर्ग के लिए दिन बहुत बढ़िया है। किसी भी प्रकार के जोखिम लेने से बचना चाहिए आपको। ऐसे ही नॉर्मल तरीके से काम करिए, लाभ मिल जाएगा। आज एक काम करिएगा, आज आप क्रोध करने से बचिए और बेजा क्रोध करने से बचिए। क्रोध ही आज आपको नुकसान पहुंचा सकता है, क्रोध से आज आपको नुकसान हो सकता है। प्रेम संबंधों के लिए दिन बहुत अच्छा नहीं है। पार्टनर के साथ आज आपका मतभेद होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। सो आज आपको अपनी सोच जरा सुव्यवस्थित रखनी है, क्योंकि आपकी सोच के कारण, आपके क्रोध के कारण ही सब कुछ नुकसान में जाने वाला है। दाम्पत्य जीवन सुखद है, इसमें कहीं कोई समस्या नहीं, संबंध मधुर होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए बात किया जाए, दिन बढ़िया है, मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी, मेहनत से ही लाभ होगा। सेहत अच्छी है, स्फूर्ति और ताजगी आज आपके अंदर बनी रहेगी। गायत्री मंत्र का जप कम से कम 21 बार अवश्य कर लीजिएगा। लकी अंक आज आपके लिए एक रहने वाला है और लकी कलर है मेहरून। बात करते हैं राशियों के क्रम में आखिरी राशि मीन राशि की। आपकी राशि से देखा जाए तो चंद्रमा का जो संचरण जारी है उसके हिसाब से मन लगा करके धैर्य से आपको जरा काम करना होगा, तभी परिस्थितियां आपके पक्ष में होंगी। हिम्मत रखना होगा, जज्बा बनाए रखना होगा, चाहत बनाए रखनी होगी, तभी सफलता प्राप्त होगी। कार्यस्थल पर किसी भी हालत के लिए तैयार रहिए, समझौता करने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि परेशानी आ सकती है। सावधान रहना है आज विशेष करके। समय जैसा बीत रहा है बीतने दीजिए, बहुत ज्यादा उसे बदलने का, बेवजह उसमें कोई नया कदम उठा करके कि नहीं आज मैं करके मानूंगा, इससे बचिए। धन से जुड़ा हुआ कोई मामला है उसमें आज आपको कुछ बदलाव दिखाई पड़ेगा, इस मामले में स्थिति सामान्य हो जाएगी। व्यापारी वर्ग के लिए भी दिन बहुत अच्छा नहीं है, परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आज व्यापार में तनाव की स्थिति रहेगी, थोड़ा बहुत साहस दिखाना पड़ेगा आपको, दिखाइए, इसी से फायदा मिलेगा। कोई जोखिम वगैरह भी लेना चाहते हैं, सोच लीजिए, पहले विचार करिएगा। केवल राशिफल में मैं बता रहा हूं और आपने जोखिम ले लिया, ऐसा मत करिएगा। सोच समझ करके जोखिम लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगी। आज आपका पुराना पैसा जो कहीं फंसा हुआ था उससे लेने के लिए प्रयत्न करना चाहिए, वसूल करने के लिए प्रयत्न करना चाहिए, लाभ मिलेगा। आज आपको बहस नहीं करना चाहिए। जहां भी जाइए, आज चंद्रवार है, प्रायः वसूली के लिए दिन शनिवार का, रविवार का और मंगलवार का होता है, उग्र दिन, गर्म दिन, जाइए और लड़ भिड़ करके ले आइए। लेकिन आज चंद्रवार है और मैं कह रहा हूं, इसलिए कह रहा हूं कि शीतल और शांत दिन है, ठंडा दिन है। आज जाकर के ठंडे ठंडे सब कर लेंगे आप, ये जरूर करिए। सो बहस से आज आपको दूर रहना है। विद्यार्थी वर्ग की आज बात कर लें, सावधान रहना है, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, अति आत्मविश्वास आज आपको नुकसान करवा सकता है, सो इस मामले में आपको ध्यान रखना है। सेहत आज आपकी अच्छी रहेगी, कोई पुरानी बीमारी उससे आज आपको निजात मिल जाएगा, शांति मिल जाएगी। भगवान शिव की आराधना आज आपको करनी चाहिए, बिल्वपत्र भगवान शिव को अर्पित करना चाहिए। लकी अंक आज आपके लिए चार रहने वाला है और लकी कलर है पिंक। प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। तो अभी के लिए बस इतना ही, पुनः मुलाकात शाम को होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।